नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, यूक्रेन तनाव के बीच रूस ने महाविनाशक परमाणु मिसाइलों का परीक्षण करके दुनिया को अपनी ताकत का एहसास करा दिया है और इन रूसी मिसाइलों को जमीन, हवा और समुद्र के अंदर से भी दागा गया है। और वहीं खुद रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने इस रणनीतिक परमाणु अभ्यास को देखा है। और जहां रूस ने यूक्रेन में जारी तनाव के बीच शनिवार को परमाणु अभ्यास से दहशत पैदा कर दिया है, वहीं रूसी सेना ने जमीनी, हवा और समुद्र से महाविनाशक मिसाइलों की बारिश का भी अभ्यास किया है, जहां रूसी मिसाइलों में परंपरागत मिसाइलों के साथ साथ दो हाइपरसोनिक मिसाइलें भी शामिल थी। दरअसल दोस्तों, रूस ने यूक्रेन में जारी तनाव के बीच शनिवार को जमीन, हवा और समुद्र से महाविनाशक मिसाइलों की बारिश का अभ्यास करके पूरी दुनिया को चौंका कर रख दिया है। और रूसी मिसाइलों में परंपरागत मिसाइलों के साथ साथ दो हाइपरसोनिक मिसाइलें भी शामिल थी, जिनका तोड़ अभी तक दुनिया में किसी भी देश के पास नहीं है। और ये रूसी मिसाइलें दुनिया के किसी भी कोने में परमाणु बम गिराने में सक्षम हैं, जिससे किसी भी शहर को पल भर में राख के ढेर में बदला जा सकता है। वहीं रूस के इस परमाणु युद्धाभ्यास के दौरान देश के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और बेलारूस के तानाशाह लुकाशेंको भी क्रेमलिन में मौजूद थे। और इस अभ्यास की शुरुआत में रूस ने देश के पश्चिमोत्तर इलाके में स्थित रूसी अड्डे से मिसाइल दागी और इसके कुछ सेकंड बाद ही बैरेंट सागर में एक पनडुब्बी की मदद से दूसरी मिसाइल को लॉन्च किया गया और इन दोनों ही मिसाइलों ने हजारों किलोमीटर दूर स्थित अपने एक लक्ष्य को निशाना बनाया है। और रूस ने जिन मिसाइलों का परीक्षण किया है उनमें यार्स मोबाइल अंतर महाद्वीपीय मिसाइल और सिनेवा जो समुद्र से लॉन्च की जाने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है, T U ninety five bomber की मदद से हवा से दागे जाने वाली क्रूज मिसाइलें, कैलिबर जो सबमरीन से लॉन्च की जाने वाली क्रूज मिसाइलें हैं, इस्कंदर जमीन से लॉन्च की जाने वाली क्रूज मिसाइल शामिल हैं। और इसके अलावा रूस ने अपनी ब्रह्मास्त्र कहे जाने वाली hypersonic missile किंजल और जिरकान का भी परीक्षण करके दुनिया को सख्त संदेश दिया है। और जहां किंजल को मिग 31 के फाइटर जेट से दागा गया है, वहीं जिरकान को जंगी जहाजों से दागा गया है। और उत्तरी और काला सागर में मौजूद जंगी जहाजों और सबमरीन के कैलिबर क्रूज मिसाइल और जिरकान हाइपरसोनिक मिसाइलों से समुद्र और जमीन पर मौजूद लक्ष्यों को निशाना भी बनाया गया है। वहीं इसके अलावा रूसी सैनिकों ने इस्कंदर जमीन आधारित क्रूज मिसाइल को दक्षिणी रूस के कापुस्तीन यार परीक्षण स्थल से दागा गया है। और रूसी रक्षा मंत्रालय ने एक वीडियो जारी करके दिखाया है कि किस तरह से मिग 31 के विमानों ने किंजल hypersonic missile से जमीनी लक्ष्य को निशाना बनाया है। और आर एस चौबीस यार्स थर्मोन्यूक्लियर अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल को भी परीक्षण के दौरान देखा गया है। और रूसी राष्ट्रपति कार्यालय ने कहा है कि सभी मिसाइलों ने अपने लक्ष्य को निशाना बनाने में सफलता हासिल की है। वहीं जिरकान मिसाइल ध्वनि की सात गुना रफ्तार या मैक सेवन की गति से हमला करने में सक्षम है और रूस की योजना अपनी सेना को हाइपरसोनिक मिसाइलों से लैस करने की है। वहीं रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने वर्ष 2018 में ही कहा था कि यह मिसाइल दुनिया के किसी भी हिस्से पर हमला कर सकती है और America के बनाए डिफेंस सिस्टम को भी चकमा दे सकती है। और माना जाता है कि यह मिसाइल 1000 किलोमीटर तक अपने दुश्मन को तबाह करने की क्षमता रखती है। वहीं रूस के इस्कंदर मिसाइल सिस्टम की बात करूं तो यह एक short range ballistic missile system है और इसे साल 2006 में रूसी सेना में कमीशन किया गया था। और यह सिस्टम वर्तमान में रूसी सेना, आर्मेनियाई सेना और अल्जीरियाई सेना में कमीशन है और इसकी मिसाइलें 480 से 700 किलोग्राम तक परमाणु हथियार और गैर परमाणु वारहेड को भी लेकर जा सकती हैं और इसकी मिसाइलें मैक 5.9 की स्पीड से उड़ान भर सकती हैं। अब आप लोगों का क्या कहना है रूस के इस परमाणु युद्ध अभ्यास पर? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।